वेल तो hey guys, welcome to my channel, my name is Pankaj. तो वेल आपका स्वागत है normy Wrestling में। तो इस वीडियो के अंदर बात करेंगे WWE Hall of Fame 2023 के बारे में। भाई ऑब्वियसली यार, मतलब Hall OF FAME 2023 को देखकर आंखों में आंसू तो आने ही थे, मतलब कंफर्म था यार, Rey Mysterio का इंडक्शन देख के आंखों में आंसू तो आने ही थे और वो हुआ भी। ओके सो let's start करते हैं Hall OF FAME 2023 के बारे में। सो हे गाइस, तो इस वीडियो में हम लोग डिस्कस करेंगे Hall OF FAME 2023 के सारे इंडक्टीज़ के बारे में, क्या कुछ देखने को मिला। ओके सो let's start करते हैं। सो फर्स्ट हमें यहाँ पर देखने को मिलता है, वैसे बैक स्टेज में बहुत सारे सुपरस्टार्स देखने को मिले जो कि हॉल ऑफ फेम में थे। कर्ट एंगल देखने को मिले, अंड्राडे देखने को मिले, बड़ी मर्फी बड़ी मर्फी देखने को मिले, मालाका ब्लैक जो कि AEW के अंदर है वो भी देखने को मिले। मतलब बहुत सारे AEW के सुपरस्टार्स भी यहाँ पर थे मौजूद जो कि WWE के Hall OF FAME 2023 के अंदर। And also first hall of fame induction हमें देखने को मिला मिक फॉली जो कि इंडक्ट करते हुए दिखाई देते हैं, मिक फॉली और टोरी विल्सन जो कि इंडक्ट करते हुए दिखाई देते हैं यहाँ पर स्टेसी कैबलर को। सो मिक फॉली जो कि अपने टाइम के स्टेसी कैबलर के साथ के कुछ मेमोरीज शेयर करते हुए दिखाई देते हैं। Then इसके बाद टोरी विल्सन शेयर करते हुए दिखाई देती है कुछ मेमोरीज। Then इसके बाद टोरी विल्सन देखने को मिलती है एंड टोरी विल्सन यहाँ पर हॉल ऑफ फेम में इंडक्ट होते हुए दिखाई देती है एंड सभी W universe, W fans, WCW सबको thank you कहते हुए दिखाई देती है। तो ऐसा कुछ हमें यहाँ पर स्टेसी कैबलर का सेगमेंट देखने को मिला। Then इसके बाद हमें जिमी हार्ट देखने को मिलते हैं, उसके पहले जेरी लॉलर भी देखने को मिले थे। तो Jerry Lawler and Jim Hart ये दोनों इंडक्ट करते हुए दिखाई देते हैं हॉल ऑफ फेम में Andy kaufman को। तो Andy kaufman की फैमिली भी हमें यहाँ पर देखने को मिलती है, जहाँ पर हमें जिमी हार्ट अपना एंट्रेंस करके then इसके बाद वो Andy kaufman के फैमिली को, मतलब यहाँ पर Andy kaufman के इंडक्शन में बुलाते हुए दिखाई देते हैं। तो ऐसा कुछ हमें यहाँ पर देखने को मिला। Then इसके बाद हमें इंडक्शन देखने को मिलता है the Great Muta का। सो the Great Muta को इंडक्ट करने के लिए हॉल ऑफ फेम में यहाँ पर हमें देखने को मिले थे रिक फ्लेयर। तो रिक फ्लेयर आते हुए दिखाई देते हैं। Then इसके बाद वो यहाँ पर अपने मोमेंट्स को शेयर करते हुए दिखाई देते हैं NJPW के, जापान के, एंड यहाँ पर मतलब ऑल ओवर जो भी सारे उनके मोमेंट्स थे Great Muta के साथ में, उन सारी चीज़ों के बारे में यहाँ पर डिस्कस करते हुए दिखाई देते हैं। Then इसके बाद यहाँ पर the Great Muta को बुलाते हैं। The Great Muta obviously यहाँ पर ज़्यादा इंग्लिश में तो बोलते नहीं है, लेकिन दो तीन शब्द बोलते हैं और thank you कहते हुए दिखाई देते हैं सभी यूनिवर्स को, डब्ल्यू यूनिवर्स को और प्रो रेसलिंग फैंस को। तो ये कुछ हमें यहाँ पर देखने को मिलता है the Great Muta की तरफ से। वेल रिक फ्लेयर के स्पीच में यहाँ पर हमें थोड़ा बहुत आस्का का भी मेंशन देखने को मिला। एंड ऑल्सो इसके बाद हमें देखने को मिलते हैं APA, JBL and उनके साथ में डैम वाले बंदे, तो यहाँ पर देखने को मिलते हैं। Then इसके बाद ये वॉरियर अवार्ड देते हुए दिखाई देते हैं और ये वॉरियर अवार्ड था टिम वाइट के लिए, जो कि एक रेफरी रह चुके हैं डब्ल्यू के अंदर और इन्होंने शुरुआत से अपनी पूरी लाइफ जो कि डब्ल्यू के अंदर दी है एज अ रेफरी, जो कि ऑब्वियसली बहुत सारे लेजेंडरी मैचेस के अंदर उनका हमें इन्वॉल्वमेंट भी देखने को मिला है। तो टिम वाइट को यहाँ पर वॉरियर अवार्ड दिया जाता है उनकी फैमिली को। तो ऐसा कुछ हमें यहाँ पर देखने को मिला। तो ये भी काफ़ी अच्छा खासा मूवमेंट देखने को मिला। Then इसके बाद आता है main event hall of fame 2023 का, जहां पर हमें देखने को मिलते हैं कॉनन, कॉनन आते हैं। Then इसके बाद यहां पर हमें इंडक्ट करते हुए दिखाई देते हैं वो Rey को। वेल कॉनन यहाँ पर काफ़ी खतरनाक वाला शॉट्स भी फायर करते हुए दिखाई देते हैं डोमिनिक मिस्टीरियो के ऊपर। देन इसके बाद हमें Rey Mysterio देखने को मिलते हैं। Rey Mysterio सबसे हाथ मिलाते हैं, लेकिन उनके बेटे वहाँ पे बैठे रहते हैं, डिसरिस्पेक्ट करते हुए दिखाई देते हैं डोमिनिक मिस्टीरियो, एंड उनसे कुछ भी मतलब आई कांटेक्ट तक नहीं करते। देन इसके बाद अगल बगल सुपरस्टार के मिल्स के, देन इसके बाद वो रिंग के अंदर जाते हुए दिखाई देते हैं Rey Mysterio. तो ये कुछ यहाँ पर देखने को मिला, मतलब हीट यहाँ पर भी देखने को मिल रही है Rey Mysterio और डोमिनिक मिस्टीरियो के बीच में। देन Rey Mysterio यहाँ पर अपने शुरुआत से सारे जर्नी को यहाँ पर डिस्कस करते हुए दिखाई देते हैं, क्या कुछ उनके बीच में देखने को मिला था, मतलब कैसे उनकी शुरुआत थी, क्या स्ट्रगल थे, क्या हसल थे, और ओवरऑल सारी चीज़ों को यहाँ पर एक्सप्लेन करते हुए दिखाई देते हैं Rey Mysterio. देन इसके बाद हमें मतलब डोमिनिक मिस्टीरियो और रिया रिप्ली ये सब उठ के जाते हुए दिखाई देते हैं। जितने जजमेंट डे वाले बंदे थे सब उठ के चले गए, क्योंकि उनको अच्छा नहीं लगा भाई Rey Mysterio ये सब कुछ कर रहे हैं, अपने बारे में बकवास कर रहे हैं, तो ऐसा कुछ यहाँ पर देखने को मिलता है। वेल Rey Mysterio यहाँ पर काफ़ी ज़्यादा इमोशनल करते हुए दिखाई देते हैं अपने स्पीच के अंदर, जहाँ पर वो काफ़ी ज़्यादा इमोशनल करते हुए दिखाई देते हैं एडी गरेरो को लेकर बात करते हुए। देन इसके बाद मतलब बहुत सारी ग्रेट मूवमेंट, ग्रेट स्पीच यहाँ पर देखने को मिला Rey Mysterio की तरफ से, हॉल ऑफ फेम में इंडक्ट होते हुए दिखाई दिया फाइनली। तो ऑल ओवर ये कुछ था हॉल ऑफ फेम 2023। तो भाई काफ़ी अच्छा खासा हॉल ऑफ फेम 2023 देखना, देखने को मिला। अगर आपने नहीं देखा तो मैं भाई बस सजेस्ट करूँगा यार, तुम देखो यार जाके, सजेस्ट करूँगा। सोनी सोनी वाले मतलब नेटवर्क पे भी है, सोनी लिव पे मिल जाएगा आप लोग को, जाके चेकआउट कर लेना। तो आपको ये वीडियो पसंद आई है तो यार लाइक करो, शेयर करो, सब्सक्राइब करो, जो भी करना कर सकते हो। Instagram एंड Twitter का लिंक भाई डिस्क्रिप्शन में, वहाँ पर जाके जरूर फॉलो भी कर लो। और जिसने चैनल को सब्सक्राइब नहीं किया तो भाई सब्सक्राइब कर लो लेटेस्ट अपडेट्स और ऐसी इंटरेस्टिंग वीडियोस के लिए। मिलते हैं अगले वीडियो में, तब तक के लिए बाय बाय एवरीवन गाइस।
पर समय की मार है, ये मेहनत की हार है, ये खुद को बदलना तो मेरे शब्दों के विचार है। अफसोस है कि आज सबने इसको भुलाया, फ्राइडेज को इसने आर के ओ था लगाया।